Hello student, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ class 6 की English book a pact with the sun. इसका मैं आपको आज सेकेंड चैप्टर पढ़ाऊँगी, the friendly mongoose. तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या आप मेरे चैनल में नए हैं तो आप मेरा चैनल NCERT the mind ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि मेरे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो देखिए बच्चों, ये एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है, the friendly mongoose. Friendly mongoose means जो होता है दोस्त नेवला, जिसे हिंदी में बोलेंगे। तो चलिए अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. They loved him very much. We must have a pet, the farmer said to his wife one day. When our son grows up, he will need a companion. This pet will be our son's companion. His wife liked the idea. तो एक समय की बात है, एक फार्मर अपनी वाइफ और बेटे के साथ एक विलेज में रहता था। वे उससे बहुत प्यार करते थे। हमें एक पेट रखना चाहिए, ये बात फार्मर ने अपनी वाइफ से एक दिन कहा। जब हमारा बेटा बड़ा हो जाएगा तो उसे एक कंपेनियन की ज़रूरत पड़ेगी। ये पेट हमारे बेटे का कंपेनियन बनेगा। उसकी वाइफ को ये आइडिया अच्छा लगा। तो कंपेनियन मीन्स होता है partner. One evening the farmer brought with him a teeny mongoose. It's a baby mongoose, said his wife, but will soon be fully grown. He will be a friend to our son. तो एक दिन फार्मर ने अपने साथ एक छोटा Mongoose लाया। ये तो एक बेबी Mongoose है, उसकी वाइफ ने कहा, लेकिन जल्द ही बड़ा हो जाएगा, यह हमारे बेटे का दोस्त बनेगा, फार्मर ने कहा। अब देखिए आगे क्या है। Both the baby and the mongoose grew. In 5 or 6 months the mongoose had grown to its full size. A lovely animal with two shining black eyes and a bushy tail. The farmer's son was still a baby in the cradle, sleeping and crying alternately. तो फिर क्या होता है कि दोनों बेबी और Mongoose बड़े हुए। 5-6 महीने में Mongoose बड़ा हुआ अपने फुल साइज में। एक प्यारा एनिमल, दो शाइनिंग ब्लैक आइज और एक बूसी टेल के साथ। फार्मर का बेटा अभी भी बच्चा ही है, क्रेडल यानी पालना पर सोता और रोता।
One day the farmer's wife wanted to go to the market. She fed the baby and rocked him to sleep in his little cradle. Picking up the basket, she said to her husband, "I am off to the bazaar. The baby is sleeping. Keep an eye on him. Frankly, I don't like to leave the child alone with the mongoose." तो एक दिन फार्मर की वाइफ मार्केट जाना चाहती थी। उसने बेबी को फीड किया और उसे सोने के लिए क्रैडल पर डालकर झुला दिया। उसने बास्केट उठाया और अपने हस्बैंड से बोली, मैं बाज़ार जा से आ रही हूँ, अपना एक आँख बेबी पर रखना, वो सो रहा है। मुझे बेबी को Mongoose के साथ अकेले रखना अच्छा नहीं लगा। You need not be afraid, said the farmer. The mongoose is a friendly animal. It is as sweet as our baby and they are the best of friends, you know. तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, फार्मर बोला। Mongoose एक फ्रेंडली एनिमल है, वो हमारे बेबी की तरह स्वीट है और तुम यह जानती हो कि वे बेस्ट ऑफ फ्रेंड हैं। The wife went away and the farmer, having nothing to do in the house, decided to go out and take a look at his fields not far away. He ran into some friends on the way back and did not return for quite some time. Wife चली गई और फार्मर के पास घर में करने को कुछ भी नहीं था। फिर उसने डिसाइड किया कि वो अपने खेतों को देखने जाएगा। वह अपने कुछ दोस्तों के पास चला गया और काफ़ी समय से नहीं आया। देखिए उसके बाद क्या है, the farmer's wife finished her shopping and came back home with a basket full of groceries. She saw the mongoose sitting outside as if waiting for her. On seeing her, he ran to welcome her. As was customary, the farmer's wife took one look at the mongoose and screamed. "Blood," she cried. The face and paws of the mongoose were smeared with blood. तो उसके बाद क्या होता है कि देखिए, फार्मर की वाइफ अपना शॉपिंग करके ग्रॉसरीज से भरा बास्केट घर लाई। उसने देखा कि Mongoose बाहर बैठकर उसका इंतज़ार कर रहा है। जैसे ही Mongoose ने उसे देखा वो उसके तरफ दौड़ पड़ा। फार्मर की वाइफ ने एक बार Mongoose की तरफ देखा और चिल्ला पड़ी, खून! Mongoose का पंजा और फेस खून से भरा पड़ा था।
You wicked animal, you have killed my baby, she screamed hysterically. She was blind with rage and with all her strength brought down the heavy basket full of groceries on the blood smeared mongoose and ran inside to the child's cradle. तो फिर देखिए क्या होता है कि जब वो वहाँ से आई तो फिर उसने देखा और दुष्ट जानवर, तुमने मेरे बच्चे को मार दिया, उसने ज़ोर से चिल्लाया। वो गुस्से में पागल हो गई थी और उसने अपनी पूरी ताकत से भारी बास्केट Mongoose के ऊपर फेंक दिया और अपने बच्चे की पालने की तरफ दौड़ पड़ी। The baby was fast asleep, but on the floor lay a black snake torn and bleeding. In a flash she realized what had happened. She ran out looking for the mongoose. फिर क्या होता है देखिए कि बेबी पहले ही सो चुका था, लेकिन फ्लोर में एक फटा हुआ सांप जिसमें से बहुत सारा खून बह रहा है। एक झटके में उसने ये पहचान लिया कि क्या हुआ था। वह जल्दी से Mongoose की तरफ दौड़ी। Oh, you saved my child, you killed the snake, what have I done? She cried, touching the mongoose who lay dead and still, unaware of her sobbing. The farmer's wife, who had acted hastily and rashly, stared long at the dead mongoose. Then she heard the baby crying, wiping her tears. She went in to feed him. ओ, तुमने मेरे बच्चे को बचा लिया, तुमने सांप को मार दिया, मैंने ये क्या कर दिया? उसने उस मरे हुए Mongoose को टच करते हुए कहा। फार्मर की वाइफ जिसने Mongoose के साथ गंदा व्यवहार किया, वो Mongoose को एक टक से देखती रही। फिर बच्चा रोया, उसने अपने आंसू पोंछे और बच्चे को खिलाने चली गई।
तो इस तरह से बच्चों आपका ये चैप्टर ख़त्म हो चुका है। तो आपने इससे क्या सीखा कि देखिए कोई भी एनिमल हो तो वो हमारा अच्छा दोस्त बन सकता है। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो कैसा है। अगर Mongoose है तो हम लोग Mongoose को सोचते हैं कि नहीं वो बहुत ही गंदा एनिमल होता है, वो किसी के लिए कुछ नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे Mongoose कितना अच्छा था उसके बारे में आपने पढ़ा। तो कोई भी एनिमल है उसे अगर हम लोग प्यार से रखेंगे तो वो हमारे लिए अच्छा साबित होगा। और हमें ये भी सीख मिलती है कि हमें बिना सोचे समझे, बिना उसका पता लगाए कुछ भी नहीं करना चाहिए। जैसे आपने देखा कि ये जैसे ही वहाँ से आई मार्केट से तो उसने देखा कि Mongoose वहाँ पे बहुत सारा ब्लड पड़ा हुआ था, तो उसने सोचा कि ज़रूर कुछ गलत हुआ है, Mongoose ने ही कुछ किया है। लेकिन यहाँ Mongoose ने कुछ नहीं किया था, एक स्नैक था जो उसे उसके बच्चे को काटने के लिए आया था, लेकिन Mongoose उसे मारना चाह रहा था। मारते मारते खुद Mongoose के ऊपर ये बॉक्स फेंक दी और Mongoose ही मर गया। तो इस तरह से आपने देखा कि क्या हुआ इस स्टोरी में। तो इसीलिए बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करना चाहिए, किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए। तो बच्चों इस तरह से ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, आप अच्छे से पढ़िए इसे और दूसरे को भी सुनाइए, क्योंकि एक ये बहुत ही एक प्रेरणादायक होता है वो स्टोरी है। और अब मैं इसके question answers आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.